डॉक्टर प्रवाकर चतुरवेदी बने रेड क्रास के नए चेर्मेन नई कारिकार्णी का हुआ गठन 28 सदस्य हुए शामिल वाइस चेर्मेन के रूप में डॉक्टर एके खान एवं डॉक्टर राजेश सिंग को मिली जिम्मेवारी आपको बताते कि कलेक्टर मनोट पुष्ट द्वारा भारती रेड क्रास सोसाइटी रीवा की नई कारिकार्णी का गठन किया गया है जिसमें 28 सदस्य शामिल हुए है समित के चेर्मेन डॉक्टर प्रभाकर चतुरवेदी को बनाया गया यही समित का वाइस प्रेसिडेंट के रूप में जैयंत खन्ना को कलेक्टर द्वारा मनोट किया गया है कलेक्टर द्वारब प्रभाकर चतुरुवेदी को रेड़ क्रास का नया चैर्मेन बनाया गया इसके तरिक वाइस चैर्मेन के रूप में इस तरह सभी वर्गों से सदस्यों को शामिल करते हुए 28 सदस्य कारकार्णी और प्रभन समित कठित की गई जिसमें कारकार्णी के सदस्यों में डॉक्टर S.K. श्रिवास्टो, डॉक्टर सुसिल त्रिपाठी, प्रोड़क्त कनोजिय, डॉक्टर B.K. शर्मा, श्री N.P.S. परिहार, SDM त्रिपाठी, श्री सुनिल सिंग, यूबी तिवारी, डॉक्टर रास्तो सग्रवाल, वरिष अधिवक्ता, सुसिल तिवारी, वरिष चिकित्सक, डॉक्टर K.K. परवहम, डॉक्टर मनो जिन दूलकर, डॉक्टर सत्य तिवारी, डॉक्टर B.N.P. पाठी, श्री मती भार्थी शर्मा, स्री मती सीमा, रॉक्टर रजीर सिंग, श्री मुकुन मिश्रा, डॉक्टर एवब जिला सिक्षा दिकारी को नई कार्यकारणी का पदेन सधा से बनाए गए हैं पदादिकारी को रेट कार्यों के सेवा है तो सपत दिलाई कैसे कारियों में गज़ पुर्दान करने के लिए इसके लिए समय भी निकालता है, मदद भी करता है, बल भी देता है, बुद्धी भी देता है इन सब कामों के लिए टाइम मनेजमेंट के आवे सकता होती है, इसलिए सुवे जगना, सुवे से लेके साम तक के सारे कारिक्रम उनको बेवस्तित करना, उनके बारे में सोचना, उनके बारे में एक दिन पहले हमें कल क्या काम करना, उसके लिए हम अपना समय बेवस्तित कर ल सब को अलग अलग भागों में भीवक्त करके उनको कितना समय देना कितना उसकी लिए हमको ब्यास्था देना और कहां कहां किस तरह किस समय पर जाना अस्पताल का हमारा जो समय उसको लगभग छोड़कर मैं उस मैं उस मैंजमेंट के माधिम से समय का जो मनेजमेंट होता है सम काम करते हुए और अपने सभी दायतों का मैं निर्वार करता हूँ डाक्टर सां वे सजी रहता है कि परिवार के लोग फिराब से कभी-कभी नाराज हो जाते होंगी जब आप कहते सुबह से लेके साम तक आप समा सेवाम नगते और आपकी क्लीनिंग में सफ़त होता है मरीज कर रही है कि इनको ध्यान में है कि गर्यां में काम कर रहे हैं इसके लेको उसरीकारी मुष सब प्रती दो जरूर छोटे-चोटे हमारी पोते हैं, छोटे वाली बेटे के, जो हमारा बेटा प्रोफसर है और बहुत भी प्रोफसर है, डाक्टर प्रोफसर है, वो पाल में है, तो वोने दो पोतों के लिए कभी-कभी मैं समय निकाल करके उनके बीच में पहुंशता रहता हूं, या करते रहते हैं, क्या करें, कैसा करेंगे हूं, तो लेकिन अंदर से उनके ध्यान में भी सारी बाते रहते हैं, कि ये जो काम हो रहा है देवी औरी सुरीकारिय है, उनका पूरा श्राहिवह स्विष से साम तक जब भी है, जलिक भोजन." तो उनको ऐसा लगता है कि इस काम में सही हो करना चाहिए अच्छा काम हो रहा है। जैसे कि अस्षी के ऊपर आप पड़ाओ करास कर गए हैं। इन सब चीजों को स्वास्त के लिए अपने क्या-क्या आप? कि अस्षी के ऊपर तो नहीं गया हूँ, अब शत्तर के ऊपर गया हूँ, 72-73 वर्स की उम्र है। इस उम्र में इश्वर की कृपा है। स्वास्त में तो कभी-कभी उचानी चाहसा होता रहता है। तक्रीफें उम्र की हिसाब से जो होती हैं, वो आती हैं। लेकिन वो इतना प्रफाव नहीं डाल पाते हैं कि हमारे किसी भी कारे में उनके कारण दूब रखाता है।